Hey everyone, welcome to IFAS। तो Dear Aspirants, कैसे हो आप लोग सभी? I hope you all are good and fine. चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम हमारे 100 डेज चैलेंज के क्वेश्चन सीरीज जो चल रही है कई दिनों से, ये 100 डेज तक चलेगी और आपको भी हमारे साथ, जो कि हमने भी चैलेंज लिया है ताकि आप IIT JAM का एग्जाम क्वालिफाई कर सकें ऑल इंडिया रैंक के साथ। ठीक है, तो ये 100 डेज चैलेंज हमने आपके लिए लिया है और आप अपने खुद के लिए चैलेंज ज़रूर लीजिए। ठीक है, तो 100 डेज चैलेंज में डेली हम, मैं आपको बता दूं, यदि आप हमें हमारे प्लेटफॉर्म पर नए आए हैं, ठीक है, तो हम डेली बेसिस पर 5 क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करते हैं हमारे ऐप पर फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि यूट्यूब पर तो अपलोड कर नहीं सकते, तो हम हमारे ऐप में डेली 5 क्वेश्चंस देते हैं। यदि आपने ये लेक्चर खत्म होने के बाद जैसे ही आप ये वीडियो देख लें, उसके जस्ट बाद ही 5 क्वेश्चंस अपलोडेड मिलेंगे आपको ऐप में। तुरंत जाना है, वहाँ जाकर अपलोड कर दिए गए हैं, वहाँ जाकर क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं। इसका डिस्कशन हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग 8:30 AM पर करते हैं, डेली बेसिस पर यही होता है। तो अभी Methods In Biology चल रहा है, पहले सेल बायोलॉजी एक एक वीक करके हम एक एक टॉपिक को एक वीक दे रहे हैं, एक यूनिट को सेल बायोलॉजी दे चुके हैं। सेकेंड वीक हमने मॉलिक्यूलर बायोलॉजी दिया और थर्ड वीक है आज Methods In Biology, जिसे आप टेक्निक भी बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। यदि तक अभी तक आपने क्वेश्चन सॉल्व नहीं करे तो पहले क्वेश्चन जाकर सॉल्व कर लो, कल के वही आज हम डिस्कस कर रहे हैं। डिस्कशन देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डिस्कशन देखोगे तभी पता चलेगा कि बाकी की चीज़ें क्यों ऑप्शन गलत है, बाकी जो ऑप्शन कर, करेक्ट कर रहे हो आप वो क्यों सही है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं 17 जून से IFAS का बैच लॉन्च हो रहा है। 17 जून याद रखिएगा डेट, IFAS का बैच लॉन्च हो रहा है 17 जून से। Use coupon code IFAS50, flat 50% off चल रहा है IFAS के कोर्सेज पर, चाहे आप रिकॉर्डेड लें चाहे आप लाइव कोर्सेज में लें। तो IIT JAM का लाइव बैच है 17 जून से और GAT B का भी लाइव बैच है, graduate aptitude test for biotechnology का भी लाइव बैच है। और इसके साथ साथ यदि आप CUET PG में एनरोल करना चाहते हैं, CUET PG के में किसी भी कोर्स में माइक्रोबायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी, ठीक है, या बायोकेमिस्ट्री, या फिर आपको लगता है लाइफ साइंसेज, तो हर एक कोर्स रिकॉर्डेड कोर्स में अवेलेबल है IFAS के प्लेटफॉर्म पर। आप हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए, ठीक है, या फिर इस नंबर पर कॉल कीजिए। ठीक है एवरीवन, चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। Which technique is used to detect specific protein in a sample. ठीक है, which technique, इनमें से कौन सी टेक्निक है जो यूज की जाती है, which technique is used to detect specific proteins in a sample. तो इनमें से कौन सी specific for the proteins only. ठीक है, तो हमने बात करी थी वो प्रोटीन्स की टेक्निक कौन सी होती है, तो वो होती है western blotting is the correct answer, क्योंकि सदर्न ब्लॉटिंग में तो आप डीएनए को देखते हो, है ना, और नदर्न ब्लॉटिंग में हम किसको देखते हैं, आरएनए को, और वेस्टर्न में प्रोटीन को, ठीक है, और ईस्टर्न में आप देखते हो पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन, कोई प्रोटीन के ऊपर, ठीक है, प्रोटीन बनने के बाद कोई मॉडिफिकेशन हुआ, अलग से किसी चीज़ का एडिशन हुआ है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ों को आप ईस्टर्न ब्लॉटिंग से देखते हो।
तो इसका आंसर क्या है? वेस्टर्न ब्लॉटिंग, ध्यान रखना। बाकी की टेक्निक क्यों सही नहीं है? क्योंकि वो अलग अलग उसके लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which enzyme synthesize a complementary DNA strand from an RNA template. ठीक है, यानी कि कहने का मतलब है अभी तक क्या हो रहा था, क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है कि अभी तक हम जब पढ़ते हैं वो डीएनए से आरएनए बनने के प्रोसेस को पढ़ते हैं, ठीक है, और आरएनए से फिर प्रोटीन बनने की प्रोसेस को पढ़ते हैं, राइट। अब ये आपसे क्या बोल रहा है कि which enzyme is synthesize a complementary DNA strand from an RNA template strand. इसका मतलब ये हो रहा है कि यदि आरएनए से आपको डीएनए बनाना है, ठीक है, आरएनए से डीएनए बनाना है, तो डीएनए से आरएनए वाली बनने की प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, राइट, इसको हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और इसको किसको कहते हैं? आरएनए से प्रोटीन बनने की प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसलेशन, इसको हम ट्रांसलेशन कहते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन। अब डीएनए से आरएनए बने और आरएनए से प्रोटीन बन रहा है, ठीक है, तो उसको हम ट्रांसलेशन कहते हैं। अब आप यहाँ पर ध्यान दो कि ट्रांसक्रिप्शन कह रहे हैं तो इसको डीएनए से आरएनए बनाने के लिए आरएनए पॉलीमरेज की रिक्वायरमेंट पड़ी थी, क्योंकि आप किसको बना रहे थे? आरएनए को बना रहे थे। बट आप आरएनए से डीएनए को बनाने को क्या बोल रहे हो? तो ट्रांसक्रिप्शन का जस्ट अपोजिट कर रहे हो, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर रहे हो आप एक तरीके से। तो इसमें एक एंजाइम यूज होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में, जिसका नाम भी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है। तो reverse transcriptase is the correct answer, ठीक है। हमारा कौन सा आंसर जाएगा? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। डीएनए पॉलीमरेज तो यहां पर यूज होगा गाइस, ठीक है। डीएनए पॉलीमरेज तो डीएनए से डीएनए बनाने के लिए यूज होता है डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है। वही बात करें आरएनए पॉलीमरेज, तो ये ट्रांसक्रिप्शन में से डीएनए से आरएनए बनाने के लिए कौन सा पॉलीमरेज यूज होता है? आरएनए पॉलीमरेज। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन और लाइगेज किसमें? डीएनए के जो फ्रेगमेंट होता है उनको जोड़ने के लिए कौन लाइगेज यूज में आता है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। यहाँ पर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यूज होता है, इस प्रोसेस के लिए आपको रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यूज में आता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यूज में आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of dideoxynucleotide in Sanger sequencing. तो आपको पढ़ाया है हमने ऐप लाइव में भी, ये बात कर रहा है डाइडॉक्सीन्यूक्लियोटाइड का मतलब डी डी एन टी पीज करके आप शॉर्ट फॉर्म में बोलते हो इसको ना, डाई डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट। अब डाई डीऑक्सी का मतलब क्या होता है? जो थ्री प्राइम पर OH ग्रुप होता है, ठीक है, जो थ्री प्राइम पर OH ग्रुप होता है, ठीक है, टू टू प्राइम का OH ग्रुप, आप वहां से OH ग्रुप को गायब करते हो तभी तो बोलते हो उसको डीऑक्सी, ठीक है। एक होती राइबोस शुगर, एक होती डीऑक्सी राइबोस शुगर, शुगर तो टू प्राइम पर OH होता है, ठीक है, तो टू प्राइम पे शुगर के सेकंड नंबर वाले कार्बन पर टू प्राइम पर OH ग्रुप होता है, तो आप उसको बोल देते हो राइबोस शुगर, पांच कार्बन की जो शुगर है। अब यदि उस टू प्राइम पर OH ग्रुप हटा दिया जाए तो आप उसको बोलते हो ठीक है, क्या बोलते हैं उसको, डीऑक्सी राइबोस शुगर, ठीक है। बट टू प्राइम के बाद थ्री प्राइम पे भी वो आप है ना OH ग्रुप को हटा दो, रिमूव कर दो। अब थ्री प्राइम पर OH ग्रुप को रिमूव कर कब करते हो, जब वहां पर एक और न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट आपको ऐड करना हो, तो एक न्यूक्लियोटाइड के फिर दूसरा न्यूक्लियोटाइड, फिर तीसरा न्यूक्लियोटाइड, फिर फोर्थ न्यूक्लियोटाइड, ऐसे आपका पूरा डीएनए बनता है। अब क्या होता है कि थ्री प्राइम पे एडिशन होता है, तो वो थ्री प्राइम वाला OH पहले से ही ना हो तो, तो थ्री प्राइम वाला OH नहीं होगा तो फिर फर्दर न्यूक्लियोटाइड का एडिशन नहीं होता, और न्यूक्लियोटाइड का एडिशन नहीं होता मतलब थ्री प्राइम टू प्राइम पे तो OH पहले से नहीं हो, हो रहा है, तो आपने इसके लिए ये वर्ड लगाया डी, डीऑक्सी। फिर टू, ठीक है, टू प्राइम पे तो पहले से OH नहीं है और थ्री प्राइम पे फिर OH नहीं है तो डाई डीऑक्सी हो गया, ठीक है। और यहाँ पर थ्री प्राइम पे कोई OH ग्रुप नहीं तो फर्दर न्यूक्लियोटाइड का एडिशन नहीं होगा, और फर्दर न्यूक्लियोटाइड का एडिशन नहीं होगा तो चेन टर्मिनेट हो जाती है। तो जहां पर टर्मिनेट की बात है, to terminate DNA chain elongation is the correct answer. To cut DNA at the specific site, वो तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम करेंगे और साइट को बोलते हैं restriction site. To bind to the specific DNA sequences से बाइंड करेगा स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंसेस से, ऐसा भी नहीं, इसका मतलब होता है टर्मिनेशन करना। एम्पलीफाई तो आप पीसीआर के थ्रू करते हो, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का यूज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which technique uses fluorescent labeled nucleotide for sequencing DNA? इनमें से कौन सी टेक्निक है? ये सारी सीक्वेंसिंग डीएनए सीक्वेंसिंग की टेक्निक है, ठीक है। सदर्न ब्लॉटिंग से तो आप पता करते हो कि डीएनए सीक्वेंस क्या है पे क्या है डीएनए के बारे में ज्यादातर। सदर्न ब्लॉटिंग तो आपको पता ही है, तो सदर्न ब्लॉटिंग तो ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर फ्लोरेसेंट लेबल्ड न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंसिंग की बात कही है। सीक्वेंसिंग में आप सिंगल सीक्वेंसिंग करवाते हो, पायरो सीक्वेंसिंग करवाते हो, नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग। तो नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग में हम फ्लोरेसेंट लेबल्ड न्यूक्लियोटाइड को लेने लगे हैं। नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग में फ्लोरेसेंट लेबल्ड न्यूक्लियोटाइड को लिया जाता है, ठीक है। ये थोड़ा सा डीप डाउन क्वेश्चन था, बट याद रखिएगा कि फ्लोरेसेंट लेबल्ड न्यूक्लियोटाइड का, ठीक है, डीएनए सीक्वेंसिंग में कहाँ पर यूज होता है, नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग में। इससे क्या होता है कि हम फटाफट डिटेक्ट कर पाते हैं क्योंकि फ्लोरेसेंट लेबल्ड होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, what is a common application. और डेली बेसिस पे फाइव क्वेश्चंस अपलोड हो रहे हैं, डेली जाकर देखना है प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। IFAS के ऐप पर जाइए, IFAS की वेबसाइट पर जाइए, वहां पर है, ठीक है। तो what is the common application of recombinant DNA technology in medicine? Recombinant DNA technology, ठीक है, मेडिसिन की बात कर रहा है, इन मेडिसिन। तो आरडीटी का क्या एप्लीकेशंस होती हैं आपको पढ़ाया गया है आरडीटी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, जिसमें हम वैक डीएनए क्लोनिंग करते हैं ना, वैक्टर पढ़ते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स पढ़ते हैं, अलग अलग टाइप के रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स को पढ़ते हैं। फिर हम बात करते हैं कौन होस्ट होगा, वेक्टर्स को कैरी करके लेके जाएगा, और वो सारी तमाम बातें करते हैं हम, ठीक है। तो आरडीटी के अंदर, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर, तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन क्या है, आरडीटी की एप्लीकेशन क्या है, तो क्लोनिंग ऑफ एनिमल है या production of genetically modified crop है, हाँ जीन थेरेपी है, sequencing of the ancient डीएनए, इनमें से मल्टीपल ऑप्शन सही है, ठीक है, नो डाउट मल्टीपल ऑप्शन सही हो सकते हैं, है भी सही, बट आपको बोला गया है कॉमन एप्लीकेशन क्या है, ज़्यादातर आप इसको किस में यूज़ करते हो, तो ज़्यादातर हम modify production of genetically modified crops का यूज़ करते हैं, ठीक है, यहाँ पर इसमें आरडीटी का यूज़ हो रहा है, क्लोनिंग करवाते हैं हम एनिमल की, वहाँ पर भी आरडीटी का यूज़ हो रहा है, पर ये कॉमन है क्या? ऐसे कॉमन होती तो हर दिन नई क्रॉप आती रहती, ठीक है, हाँ, बट कॉमन में हम मेजरली आरडीटी का यूज़ हम जीन थेरेपी के लिए करने लगे हैं आजकल, ठीक है, तो कॉमनली यहाँ पर ज़रूर यूज़ में आ रही, तो ये मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं, बट आपको मेजरली यहाँ पर जो आंसर गिवन है उसके साथ जाना पड़ेगा, कॉमन लिखा हुआ है इसलिए, ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं, जीन थेरेपी भी आपको सुनने में नहीं आता, बट बेसिकली हो रहा है, चल रहा है, जीन थेरेपी के लिए हमने आरडीटी का यूज़ किया, ठीक है, तो इस तरीके से आपको कर सकते हैं। चलिए, और एक और बात, क्वेश्चंस कहाँ मिलते हैं फिर से मैं एक बार और बता देता हूँ, हर बार बताता हूँ बट इस बार फिर से आपको IFAS ऐप पर जाना है या फिर IFAS की वेबसाइट पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको एग्जाम नेम सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से आपको यहाँ पर IIT JAM दिखाई नहीं देगा, आपको पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम या एमएससी एंट्रेंस एग्जाम कुछ लिखा हुआ होगा, उस पर क्लिक कीजिए, तब आपको अपर लेफ्ट कॉर्नर पर एग्जाम नेम मिलेंगे। तो आप IIT JAM सेलेक्ट करोगे तो वैसे इस तरीके से IIT JAM आ जाएगा। IIT JAM Biotechnology सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद आपको जाना है लर्न फ्री के सेक्शन में। लर्न फ्री के सेक्शन में जैसे ही जाते हैं फिर आपको जाना होगा, आपको ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है, तो ऑनलाइन टेस्ट, और ऑनलाइन टेस्ट में आपको कहाँ मिलेगा, ऑनलाइन टेस्ट में सीधा स्कॉलरशिप टेस्ट के अंदर, और स्कॉलरशिप टेस्ट के अंदर डे वन, डे टू, डे थ्री, डे फोर, ऐसे हमने एक एक करके हर दिन के हिसाब से हमने क्वेश्चन रखे। अब नेक्स्ट देखिए, यानी कल जो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे वो अभी तुरंत इस वीडियो को जैसे ही एंड होगा वैसे ही अपलोड हो जाएंगे हमारी वेबसाइट पर, आप वहां जाके सॉल्व कर लीजिएगा तुरंत जाने के बाद। डेली ब्रेकफास्ट के साथ साथ ये भी करते जाइए, ठीक है, क्वेश्चंस। और यदि आपने IFAS का ऐप डाउनलोड नहीं कर रखा हो तो IFAS का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी कंटेंट है जो आपके एग्जाम क्वालिफाई करने में बहुत ज़्यादा साथ देने वाली है। Thank you so much everyone, ठीक है। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो तो please subscribe our YouTube channel. Till then bye bye, take care and happy learning. मिलते हैं डेली, ठीक है, डेली मिलता रहता हूँ मैं आपको। Bye bye.